अप्लोटन को बिल्कुल सही सवाल नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल घंगरी स्पिरिट्स में घंगरी स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंचु चर्मा दिल से स्वागत करती हूं मलहार सरकार अचानक पहुंचाते हैं और सब को सुन लेते हैं इनफेक्ट मैं तो ये कहूंगी मैंने बीच में भी शेयर किया था कि ऐसा नहीं है कि उनके पास इंफ्रॉमेशन रही जाती होंगी जरूर जाती होंगी इसरे आते ही उन्होंने टिपनी की उन्होंने कहा कि खंडराओ अगर तुम सही करते तो अहिल्या को जाना नहीं पड़ता चली इस पर चर्चा करते हैं मगर पहले वही गुजारिश जिन्होंने अभी दख चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजे साथ में दोस्तों बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफकेशन मिलते रहें तो दोस्तों मलहार सरकार का आना अपने आप में ही बहुत बड़ी स्पोर्ट है अहिल्या देवी के लिए क्योंकि मलहार सरकार और ohilya देवी की सोच काफी हद तक मिलती है गुरु चला की जोडी है ये हमेशा ब्रजा की बलाई सोछती है खंडरो भील सोचते हैं मगर भटक जाते हैं यहाँ पे जो मलहार सरकार आके खंडरो को ये पूछते हैं कि ये जो पस्ताव जो हुआ है लागू जो अहिल्या ने पस्ताव रखा तुम ने क्यों नहीं किया है ये सवाल था बड़ा मलहार सरकार का इस सवाल के पीछे उनको बहुत सारी चीजों के बारे में जानना था बताना था खंडेराव को जब वो गए थे तो उन्होंने कितनी सारी उनको बातें बताई थी कि राजा का फर्स क्या होता है नीव क्या होती है वगएरा वगएरा वो जब वापिस आए तो उनको ये देखने को मिला कि फिर से अहिलिया दिवी को इस हालत में दर्बार में जाना पड़ा क्योंके खंडेराव दर्बार को नहीं संभाल पाए इसलिए तो उन्होंने ये सवाल किये साथ में उन्हें तरीर भी की कि तुम्हें महर लगा कि बहुत अच्छा किया अगर ना लगाते महर भुनुजी की बातों में आ जाते तो खंडराँ क्या घलत कर जाते तो ये जो मलहार सरकार का सवाल था इसके आगे खंडराँ के पास जवाब नहीं था या फिर जवाब देंगे तो बताएंगे अपनी पूरी कत्rates कि मैं तो ढूम्डने के लिए गयाता यहाँ पे गयाता मैं तो वहाँ पे गयाता मगर सवाल यही एक कंडिलों के लिए कि कंडिलों अपने पेरों पे क्यों नहीं खड़े होते हैं जबकि इतना अच्छा वो समझते हैं सब चीजों को, इतना अच्छा दरबार संभालते हैं, मगर क्यों किसी की बातों में आ जाते हैं? भलहार सरकार का ये सवाल पूछने का यही एक मतलब हो सकता है, दोस्तों. आपका क्या कहना है, कमेंट कीजिए, देखते रही है, चैनल हंदी स्पिर्स, थाइड़ी सो मच.